हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आप देखेंगे बहुत ही सुंदर सी और सिंपल सी ये स्लीव के डिज़ाइन बनाने का बहुत ही आसान सा तरीका। तो चलिए शुरू करते हैं। इस डिज़ाइन के लिए हमने ये स्लीव को थ्री फोर्थ लेंथ में कट किया हुआ है, लगभग ये नाइन इंच की है और यहाँ एक स्ट्रिप ली है हमने जो लगभग डेढ़ इंच की है। यहाँ एक हिस्सा हम इसका इस तरह से पतला फोल्ड करके हम यहाँ पर इसके ऊपर फिनिशिंग देंगे। फिनिशिंग के ये हमें सिलाई लेनी है। और ये जो स्ट्रिप है, ये हमने जो हमारी स्लीव की विड्थ है उससे तीन गुना ली है, क्योंकि हमारी यहाँ ये फ्रिल बनेगी, इसके लिए लगभग तीन गुना से थोड़ा सा कम लेते हैं। जब भी हम प्लीट्स बनाते हैं तो उस हिस्से का तीन गुना लेना हो, होता है ताकि वो हमारी प्लीट्स के लिए कपड़ा बराबर रहे। तो यहाँ हम एक साइड से पहले इसकी फिनिशिंग देंगे। ये फिनिशिंग देने के बाद एक हिस्से में हमारी ये फिनिशिंग हुई है और दूसरे हिस्से में थोड़ा हिस्सा हमारा मार्जिन का रखते हुए हम यहाँ पर छोटी छोटी प्लेट्स लेंगे। आप चाहें तो एक कच्ची सिलाई लेके उस धागे को खींच के भी यहाँ पर प्लीट्स ले सकते हैं या फिर इस तरह से छोटी छोटी प्लीट्स लेके इसके ऊपर सिलाई ले लीजिए। इस तरह से इस पूरी स्ट्रिप पे हमें ये प्लीट्स लेते हुए सिलाई लेनी है। इस तरह से ये स्ट्रिप रेडी होने के बाद हमने इस स्लीव के कपड़े के कॉन्ट्रास्ट में एक कपड़े की स्ट्रिप ली है जो लगभग एक इंच की है और इसको फोल्ड करके यहाँ पर हम इसके ऊपर सिलाई लेंगे। ये आधा इंच का गैप रखते हुए हमें सिलाई लेनी है और ये स्ट्रिप हमारी सीधी पट्टी की है, क्रॉस में नहीं है, सीधी है। और इस तरह से यहाँ सिलाई लेने के बाद इसे राइट साइड में टर्न करेंगे। अब कोई भी स्टिक से इसे इस तरह से राइट साइड में टर्न कर सकते हैं आसानी से। राइट साइड में ये टर्न होने के बाद इसके ऊपर हम आयरन से इसे सेट करेंगे और यहाँ लगभग ये डेढ़ इंच की, वन एंड हाफ इंच की हमें कट करनी है ये स्ट्रिप को।
इस तरह से हमारी ये सारे पीसेस रेडी है और अभी ये जो स्लीव का हिस्सा है उसके एग्जैक्ट सेंटर के भाग से हम इसे अलग कर देंगे, पूरा अलग कर देना है। और इस तरह से सेंटर का जो हिस्सा है यहाँ पर पट्टी को यहाँ फोल्ड करेंगे और इसके किनारे पे सिलाई लेके इसकी फिनिशिंग दे देंगे। किनारे के हिस्से पे ही हमें ये सिलाई लेनी है। स्लीव के दूसरे भाग में भी इसी तरह से सिलाई लेके इसकी फिनिशिंग देंगे। दोनों साइड में ये फिनिशिंग हो जाने के बाद हमें हमारी जो ये फ्रिल का हिस्सा है वो यहाँ पर प्लेस करके इसके ऊपर सिलाई लेनी है। यहाँ सेंटर पे आके यहाँ लगभग हम पौना इंच तक का मार्क देंगे। दो और जो स्लीव का दूसरा हिस्सा है वो यहाँ पर प्लेस करेंगे। जो मार्क किया है एग्जैक्ट उसके ऊपर से इसके ऊपर हम ये सिलाई लेंगे और इसे कंटिन्यू करके ये एंड तक हमें ये सिलाई लेनी है। अभी ये सिलाई होने के बाद ये जो फ्रिल का हिस्सा है इसे हमें ये टर्न करेंगे और इसका जो मार्जिन है वो फ्रिल की ओर रखना है हमें। स्लीव की ओर इसका मार्जिन नहीं रखना है, फ्रिल की ओर इसका मार्जिन रख के इसके ऊपर सिलाई लेंगे। और जब सिलाई ले रहे हैं तो ध्यान रखना है कि हमारी जो ये फ्रिल की प्लीट्स है वो बराबर रहे। और यहाँ सेंटर में जो हिस्सा खाली है वहाँ पर भी ये मार्जिन नीचे की ओर चला जाएगा, जिससे यहाँ पर ये फिनिशिंग का दिखेगा। अभी टॉप की स्टिच हो जाने के बाद यहाँ देखिए सेंटर के हिस्से में जो ये स्ट्रिप के पीसेस हैं हमारे, उनको यहाँ इस तरह से प्लेस करना है। और पहले हम एक साइड से इसकी सिलाई लेना शुरू करेंगे। नीचे के हिस्से में हमने ये सबसे पहले अटैच किया है, एक हिस्सा जो वो पूरा वो फ्रिल के साथ थोड़ा अटैच रहता है, फिर थोड़ा थोड़ा गैप रखते हुए आगे से आगे हम ये पीसेस को यहाँ पर अटैच करेंगे। यहाँ इक्वल गैप रखना है इनके बीच में।
एक साइड में ये सारी स्ट्रिप अटैच हो जाने के बाद अब दूसरी साइड में इस तरह से इसको कवर करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लेंगे। जब ये हम सिलाई ले रहे हैं तो ये जो गैप एक साइड में हम ऑलरेडी दे चुके हैं इन स्ट्रिप के बीच में, उतना ही गैप दूसरी साइड में रखना है। सही तरीके से इसको दबाते हुए यहाँ पर इसके ऊपर ऊपर सिलाई लेंगे और इस तरह से हमारी ये सुंदर सी स्लीव की डिज़ाइन बन के रेडी है। आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you so much for watching. Bye bye.